एक और जहां केंदर सरकार एवं राज्य सरकार जरूरतमन परिवारों को निशुल कर राशन दे रही है तो वहीं वितरण एजेंसिया उन योजनाओं को पतिला लगाने में कोई कसर नहीं छोट रही है बागली तहसिल के ग्राम पंचायत मातमोर का एक मामला सामने आया है जिसमें बताया गया है कि उक्त दुकान संचलक द्वारा नियमा अनुसार प्रतीमाहा राशन का वितर नहीं किया जा रहा है वही कई प्रकार की नीमित्ता से राशन दुकान संचालित हो रही है सभी ग्रामिनों उने पूरे मामले की गंभिरता से जाज कर उचितकारी वही की मांग की है वही सभी पात्र हित्गायों को नियमा अनुसार राशन वितरन कराने की मांग की गई है बागली से रवी पाटिदार की रिपोर्ट में दिया जाता है इस तरह की शिकायत पराप्त हुई है और भी आशिकायत और बी विंदू हैं जैसे स्टॉक्स हैं लेकिन फिजिकली उनके पास माल नहीं इस तरह की शिकायत है अब इनकी जाच की जाएगी जाच में जो भी तत्थे पाए जाएंगे उसके आधार पर कारेवाई प्रिस्तावित की जाएगी हम देख रहे हैं कि हमारे गाओं की जो ये गरीब महिला हैं इनको समय पर आसन नहीं दिया जा रहा है तो हमने सोसाइट में जाके पूछा बहिया क्यों क्या दिक्कत है तो उन्होंने बताए कि हमारे पास 90 कुंटल प्रतिमा बटना चाहिए और हमारे को आगे से 25 कुंटल दे नहीं है तो हम सब इखटे होकर मानी अनुवेगा अधिकारी महोदे सहब से आज मिले हैं हमने ग्यापन दिया उन्होंने हमें पूर्ण रूप से आस्वस्ति किया है कि हम आपकी समझ्च्या का निराकरन बिल्कुल जल्दी से जल्दी करेंगे कहां कि संस्ता का मामला है यह हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना मुलें